वो जंगल बहुत सुंदर था और उसमें रहने वाले पक्षी भी बहुत सुंदर थे। वो पक्षी कोई नए ना थे, बल्कि वो तो लंबे समय से उसी जंगल में रह रहे थे। जंगल में भोजन उन दिनों थोड़ा कम था, लेकिन इतना भी नहीं कि पक्षी भूखे रहें। लेकिन पानी बहुत मुश्किल से मिलता था। लंबे समय से बारिश ना होने के कारण सब नदी नाले सूख गए थे। कबूतर और तोता बैठे हुए थे। वो बहुत प्यासे थे।
कबूतर, कल तो मुझे पास वाली नदी से थोड़ा पानी मिल गया था, लेकिन आज तो वहाँ भी कुछ नहीं। जो थोड़ा बहुत पानी था वो भी खत्म हो गया।
तोते, हमें रानो चिड़िया के पास जाना चाहिए, क्योंकि उसके पास हर मुश्किल का कोई ना कोई उपाय होता है। और ऐसा भी तो हो सकता है कि उसके पास बारिशों का पानी जमा हो और हमें पानी मिल जाए।
वो ऐसे बातें कर ही रहे थे कि वहाँ रानो चिड़िया आ जाती है। कबूतर और तोते क्यों परेशान हो? क्या प्यास तो नहीं लगी हुई तुम्हें?
चिड़िया बहन, हम तो तुम्हारी तरफ ही आने वाले थे। जंगल में पानी खत्म हो गया है, सब पक्षी प्यासे हैं। आखिर ऐसा कब तक चलेगा? अगर ऐसा रहा तो पक्षी तो मर जाएंगे। मैंने तो कल से पानी पिया हुआ है।
कोई पक्षी भी नहीं मरेगा, क्योंकि मेरे पास मेरे कुएं में पानी है। वो पानी मैंने बारिशों का इकट्ठा किया हुआ है। मैं इसलिए तुम्हारी तरफ आई थी कि दूसरे पक्षियों को भी बता दो, जिसको भी प्यास लगे वो मुझसे पानी लेकर पी सकता है।
ऐसा सुनकर तोता और कबूतर तो बहुत खुश हो जाते हैं। चिड़िया बहन, आपने हमेशा ज्ञान से काम लिया और सबकी मदद की। मैं आज ही सब पक्षियों को बता देता हूँ, वो तो बहुत खुश हो जाएंगे।
और फिर वो सब वहाँ से चले जाते हैं। तोता सब पक्षियों को रानो के घर पर इकट्ठा करता है।
पक्षियों, जैसा कि आप सब जानते हो, इस समय जंगल में नदी नाले सूख चुके हैं और पानी खत्म हो गया है। ऐसे समय में हमारी बहन रानो चिड़िया ने अपने कुएं से हमें पीने को पानी दिया। ये वही बारिश का पानी है जिसे हम जाया कर देते हैं। मेरा आप सबको इकट्ठे करने का मकसद यही है कि हम भी बारिशों के मौसम में पानी इकट्ठा करेंगे और रानो चिड़िया की मदद करेंगे।
रानो चिड़िया, मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा कि तुमने अपने कुएं में इतना ज्यादा पानी जमा किया हुआ है।
गोरी बहन, हमें पानी की कदर करना चाहिए क्योंकि पानी से ही जीवन है। और फिर सब पक्षी रानो चिड़िया के कुएं से पानी पीते हैं और अपने अपने घरों को चले जाते हैं। और फिर रात हो जाती है।
कालू, पीने को पानी तो मिल गया, लेकिन मेरे मन को शांति नहीं मिली अभी। अब क्या चाहती हो? क्या रानो चिड़िया से वो कुआं छीनना चाहती हो? बहुत सियाने हो तुम कालू, अपनी पत्नी की दिल की बात समझ जाते हो। ये चिड़िया तो पागल है जो मुफ्त में बांट रही है ऐसे पानी। अगर ये कुआं मेरे पास होता तो बदले में सेवा करवाती सब पक्षियों से अपनी, और उन्हें पानी के बदले में अपना नौकर बना कर रखती। कालू, मुझे तो वो कुआं चाहिए, चाहे उस चिड़िया को मारना ही पड़े। तो फिर चलो। कहाँ? उस चिड़िया को मारने। कालू, लेकिन अगर किसी को पता चल गया तो?
ऐसी रात में कौन देख रहा है? तुम चलो, बाकी का काम तुम मुझ पर छोड़ो।
और फिर वो दोनों रानो चिड़िया के घर की तरफ चले जाते हैं। वो रानो चिड़िया के घर के दरवाजे पर दस्तक देते हैं। कौन है इस समय?
चिड़िया बहन, मैं हूँ कालू, और तुम्हारी बहन गोरी। प्यास लग गई थी, क्या पानी पड़ा है घर में?
नहीं कालू भाई, घर में तो नहीं है, मैं कुएं से निकाल देती हूँ अगर ज्यादा प्यास लगी हुई है तो।
चिड़िया बहन, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा प्यास लगी हुई है।
मैं अभी आई। और फिर रानो चिड़िया अपने घर से बाहर आती है। तुम कुएं पर आ जाओ, पानी निकालने वाली चरखी भी वहीं पड़ी है। और फिर वो सब कुएं पर जाते हैं। चिड़िया अपने कुएं पर चरखी लगाती है और जैसे ही पानी निकालने के लिए कुएं के करीब जाती है, कालू तुरंत चिड़िया को कुएं में धक्का दे देता है। कालू और गोरी, ये तुमने क्या किया? मुझे कुएं में क्यों गिरा दिया?
इसलिए कि तुम अच्छे से मर सको और फिर ये कुआं हमारा हो जाए।
जालमो, मुझे बाहर निकालो, मेरा सांस घुट रहा है।
अब रात रात ये मर जाएगी और फिर कल से ये कुआं होगा हमारा। तो फिर चलो अब अपने घर चलते हैं।
और फिर वो दोनों अपने घर की तरफ लौट जाते हैं। बचाओ, कोई है, मुझे बचाओ, जालमों ने मुझे मेरे ही कुएं में धक्का दे दिया है। वो चिड़िया ऐसे रोती रहती है, लेकिन कोई पास होता तो आता उसे बचाने को। वो पक्षी यात्री था और उसे दूसरे जंगल जाना था, लेकिन वो तोते के पास रुकता है।
तोते, ऐ सुंदर तोते, मैं जानता हूँ कि रात का समय है, लेकिन मैं प्यासा हूँ, क्या तुम मुझे थोड़ा पानी दे सकते हो?
तोता भी उस पक्षी की आवाज़ सुनकर उठ जाता है।
मुझे एक यात्री की मदद करके बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन हमारे जंगल में पानी की थोड़ी कमी है। आपको मेरे साथ जाना होगा। हम सब पानी रानो चिड़िया के कुएं से ही पीते हैं।
मेरे पास समय थोड़ा है, ज्यादा दूर तो नहीं है वो कुआं?
पास में ही है, चलो मैं आपके साथ जाता हूँ।
और फिर वो दोनों रानो चिड़िया के घर की तरफ जाते हैं। वो चिड़िया के घर पर दस्तक देते हैं, लेकिन कोई आवाज़ नहीं आती। वो फिर से दस्तक देते हैं और फिर अचानक से तोते का ध्यान कुएं की तरफ जाता है। वहाँ तो चरखी लगी हुई थी।
पक्षी, शायद वो चिड़िया कुएं पर ही है, हमें वहाँ जाना होगा।
और फिर वो दोनों कुएं पर जाते हैं और फिर जैसे ही तोता कुएं में झांक कर देखता है, वहाँ तो रानो चिड़िया बेहोश पड़ी थी।
अरे, ये चिड़िया इस कुएं में कैसे? पक्षी, हमें चिड़िया को बाहर निकालना होगा।
और फिर तोता पानी वाली बाल्टी में बैठकर कुएं में उतरता है और वो पक्षी उन्हें बाहर खींच लेता है। थोड़ी ही देर बाद बाहर की ताज़ा हवा मिलने से चिड़िया होश में आ जाती है।
चिड़िया, ये सब कैसे हुआ? तुम कुएं में कैसे गिर गई?
वो गोरी और कालू ने मुझे कुएं में फेंक दिया। कहते थे मुझे मारकर कुएं पर कब्जा करेंगे और फिर पानी के बदले सबको अपना नौकर बनाएंगे।
अब के बार तो हम सब पक्षी मिलकर छोड़ेंगे नहीं उस गोरी और कालू को।
वो पक्षी पानी पीता है और उन्हें धन्यवाद बोलकर वहाँ से चला जाता है और फिर सुबह हो जाती है। सब पक्षी इकट्ठे होकर गोरी और कालू को मार मार कर अपने जंगल से निकाल देते हैं और सब हँसी खुशी की ज़िंदगी गुजारने लगते हैं। आज हमें घोंसले की मरम्मत करनी है और तुम दोनों को मेरे साथ जाना होगा।
मम्मा, कहाँ जाना है?
झील के पास सूखा घास है, आज हमें वो इकट्ठा करना है अपने घोंसले में और फिर कल से घोंसले की मरम्मत का काम करना होगा।
जी मम्मा, ठीक है, हमें बहुत मज़ा आएगा और हमें कुछ नया सीखने को भी मिलेगा।
लेकिन मामा, मेरे तो कान में बहुत दर्द हो रहा है, मैं कैसे कर पाऊंगी सारा दिन काम? मुझे पहले से ही पता था, जब भी कोई काम करना होता है तुम्हारे कान में उसी वक्त दर्द शुरू हो जाता है। लेकिन तुम ये जान लो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ नहीं रहूँगी। कल मेरा बचपन था, फिर जवानी आई और अब मैं बूढ़ी हो चुकी हूँ और ये सब कुछ मुझे एक सपने की तरह लगता है। मुझे पता ही नहीं चला कि कब इतना समय गुजर गया। अगर तुम ऐसे ही बहाने बनाती रहोगी तो अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारोगी? ये भी तो है ना तुम्हारी ही बहन, सारा दिन मेरे साथ काम करवाती है और मेरी हर तरह से मदद करती है।
मम्मा, चलो कोई बात नहीं, अगर मोनो ठीक नहीं है तो उसके हिस्से का काम भी मैं ही कर दूंगी।
तुम्हें इतना अच्छा बनने की कोई ज़रूरत नहीं है, मेरा काम तुम करने को रहने ही देना। जब मैं ठीक हो जाऊंगी तो खुद ही कर लूँगी।
तुम भी किसी बात पर भी खुश नहीं हो सकती, हर वक्त लड़ाई के मूड में रहती हो। चलो मम्मा, हम चलते हैं।
ठीक है, हम जा रहे हैं, तुम अपने कान का ध्यान रखना, अब किसी नई शरारत में ना लग जाना। और मम्मा चिड़िया और इसकी छोटी बेटी सोनो चिड़िया सूखा घास लेने के लिए चल देते हैं। प्यारे दोस्तों, क्या आपने मुझे सब्सक्राइब कर लिया है? और घंटी के आइकॉन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा।
मम्मा, इससे पहले कभी भी मैंने घोंसले की मरम्मत का काम नहीं किया। आप मुझे बता दें कि किस तरह का घास इकट्ठा करना होगा।
हाँ बेटा, वो देखो, वो जो लंबा लंबा घास है ना, जो सूख कर तिनके की तरह बना हुआ है, वो हमें चाहिए होगा।
हाँ मम्मा, मुझे पता चल गया।
और वो दोनों माँ बेटी सूखे तिनके इकट्ठे करने लगते हैं।
मम्मा, तिनके कहाँ जमा करने हैं?
यहाँ ठीक है, तुम घास ला लाकर यहाँ जमा करो, ये जगह मुनासिब रहेगी। अगर हवा आई भी तो पेड़ की वजह से घास यहाँ से उड़ेगी नहीं। बेइज्जती तो करवा ही ली है, क्यों ना थोड़ा घूम फिर लिया जाए। अभी तो मम्मा और सोनो शाम को ही आएंगी। हम्म, कहाँ जाऊँ, कहाँ जाऊँ? हाँ, कौवे की तरफ जाती हूँ, बूढ़े कौवे को थोड़ा तंग करती हूँ।
हेलो बूढ़े अंकल।
अपना बोलने का तरीका देखो, ऐसे बुलाते हैं बड़ों को, ये तुम सीख रही हो, तुम हो ही बदतमीज। खैर बताओ क्या काम है तुम्हें?
बस वैसे ही, मेरी मम्मा आज कुछ ठीक नहीं थी, कुछ खाने को दिल कर रहा था, सोचा आपकी तरफ शायद कुछ मिल जाए।
अगर सच में ही तुम्हारी मम्मा बीमार है तो ये लो, अमरूद पड़ा है एक, यही खा लो।
थैंक यू बूढ़े अंकल। पेट तो भर गया है, अब शरारत शरारत, कौन सी शरारत करूं जिससे थोड़ा मज़ा भी आ जाए। हाँ, शरारत का सामान तो मेरे सामने ही है।
और मोनो चिड़िया जो हर वक्त शरारत करने के मूड में रहती है, इसे एक शरारत सूझी। वो पास ही से एक फूल तोड़ती है और एक सुर्ख मिर्ची इस फूल पर मसल मसल कर कौवे के पास ले जाती है।
अंकल जी धन्यवाद, अमरूद मज़े का था, बदले में मैंने सोचा आपको फूल गिफ्ट देती हूँ। सूंघ कर देखो, इसकी गंध कितनी प्यारी है।
और कौवा जैसे ही फूल अपनी नाक को लगाकर लंबा सा सांस लेता है, मिर्ची की जलन से इसे खांसी शुरू हो जाती है।
उल्लू बनाया बड़ा मज़ा आया, उल्लू बनाया बड़ा मज़ा आया।
<coughs> मैं शाम को तुम्हारी मम्मा को बताऊंगा। <coughs>
और मोनो चिड़िया सारा दिन शरारतें करने के बाद वापस घोंसले में आकर कान पकड़कर लेट जाती है।
मम्मा आप थक गई होंगी।
नहीं बेटा, बस आज मेरे पंख में थोड़ा दर्द महसूस हो रहा है।
चलो मम्मा अब चलते हैं, मैं जाकर आपके पंख दबा दूंगी।
जीती रहो मेरा प्यारा बेटा, मेरा दिल तुमसे बहुत खुश है, पर तुम्हारी बहन से बहुत परेशान हूँ। हर वक्त कोई ना कोई शरारत करती रहती है, कोई काम नहीं करती, पता नहीं मेरे बाद कैसे ज़िंदगी गुजारेगी।
मम्मा ऐसे तो ना कहो, आप हमेशा हमारे साथ रहोगी।
नहीं बेटा, मेरी माँ, फिर उसकी माँ, सब चले गए और एक ना एक दिन मुझे भी। चलो अब चलें।
चलो मम्मा।
और वो माँ बेटी घास उठाकर वापस अपने घोंसले की तरफ चल देती हैं। कुछ कम हुआ तुम्हारा दर्द?
बस थोड़ा सा फर्क है।
जब तुम्हारे बच्चे तुम्हें तंग करेंगे ना, उस वक्त तुम्हें पता चलेगा अपनी माँ का।
आप तो हर वक्त मुझे गलत समझती रहती हैं। मुझे पता है सोनो आपको मेरे खिलाफ करती है।
वो तुम्हारी बहन है, शर्म करो। उसने कभी भी तुम्हारे खिलाफ कोई बात नहीं की, तुम्हारे करतूत ही ऐसे हैं। अभी वो बातें कर ही रहे थे कि कौवे का बेटा आ जाता है।
आंटी अच्छा नहीं किया मोनो ने आज।
क्या हुआ बेटा? मोनो के तो कान में दर्द है, ये तो आज सुबह से ही लेटी हुई है।
नहीं आंटी, ये हमारे घर आई थी, इसने मेरे पापा से कहा कि मेरी मम्मा बीमार है, खाने को कुछ दो। उसने इसे अमरूद दिया और बदले में इसने मेरे पापा को फूल पर मिर्ची लगाकर सुंघा दिया और मेरे पापा खांस खांस कर बुरे हाल में हैं और इसका सांस अभी तक ठीक नहीं हुआ।
मोनो चिड़िया शरारत पकड़े जाने पर सोने का नाटक करती है।
पापा ने कहा था कि रानो से कहना इसे समझाए, ये बहुत शरारतें करती है, तमाम परिंदे इससे बहुत तंग हैं।
मैं बहुत शर्मिंदा हूँ बेटा।
अच्छा आंटी, अब मैं चलता हूँ।
सुन लिया है तुमने सब, मुझे पता है तुम जाग रही हो। सोनो, मेरे पंख में दर्द बढ़ गया है, दर्द बहुत ज़्यादा है, मेरी सांस रुक रही है।
नहीं मम्मा, आप थक गई हो ना आज, काम जो किया है आपने इतना।
मुझसे बैठा नहीं जा रहा, शायद मेरा अंत आ गया है।
नहीं मम्मा, ऐसे तो ना कहो।
हाँ बेटा।
मोनो, मोनो, मम्मा को पता नहीं क्या हो रहा है, जल्दी आओ।
और मोनो चिड़िया जल्दी से अपनी मम्मा के पास आ जाती है।
मम्मा, क्या हुआ, क्या हुआ मम्मा आपको? अपनी आंखें खोलो, आप अपनी आंखें क्यों नहीं खोल रही?
लेकिन मम्मा चिड़िया अपनी आंखें हमेशा के लिए बंद कर लेती है।
नहीं मम्मा नहीं, मैंने आपको बहुत तंग किया, मुझे माफ़ कर दो प्लीज़ मम्मा, प्लीज़ अपनी आंखें खोल लें, फिर मैं दोबारा कभी ऐसे नहीं करूँगी, हमेशा आपका कहना मानूंगी, बस एक बार उठ जाओ।
नहीं मोनो, आज सुबह से ही मम्मा के पंख में दर्द हो रहा था, जब बहुत ज़्यादा हुआ तब मम्मा ने मुझे बताया था। अब मम्मा इस दुनिया में नहीं रही।
सोनो चिड़िया बहुत गमज़दा थी, लेकिन इसके दिल को तसल्ली थी। और मोनो चिड़िया जिसने कभी अपनी मम्मा की बात नहीं मानी थी, शायद सारी ज़िंदगी पछताती रहेगी और गुजरा समय फिर लौटकर नहीं आएगा। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमें अपने बड़ों की बात माननी चाहिए, क्योंकि समय फिर कभी लौटकर नहीं आता। ऐसा ना हो कि ज़िंदगी भर पछताना पड़े।